शाक अटैक से बचने का ये तरीका बहुत important है क्योंकि हर जानवर का एक weak point जरूर होता है जो ऐसी dangerous situations में आपकी जान बचा सकता है ऐसे ही एक weak point शाक का भी होता है अब शाक्स वैसे तो बहुत खतरनाक होती है जो इनसानों को एक second में कच्चा चबा जाए लेकिन शाक्स की भी एक कमजोर ही है जो उनसे बचने की उमीद जगा देती है अब शाक एक ऐसी फिश है जिसे backward swim करना नहीं आता मतलब उसे घूम के ही जाना पड़ता है और किसी ने उन्हें टेल से पकड़कर पीछे खेज दिया तो उनका खेल भी खतम हो सकता है इसका reason part 2 में बताऊंगा